जय राधा वल्लभ श्री हरिवंश, जय जय श्री राधे सभी को, मेरी यूट्यूब फैमिली को। और ये है किचन वेस्ट जो किचन में से निकलता है रोज़ का, और पूजा के फूल जो पुराने हो जाते हैं ना, तो वो मैं इस टोकरी में इकट्ठा कर लेती हूँ, ला के ऊपर इस गमले में डाल देती हूँ, कंपोस्ट बनता रहता है। और अब आई हूँ मैं, सुबह सुबह का टाइम है, छत पे ये वेस्ट लेके आ जाती हूँ टोकरी को धो के। इस समय तक फूल खिल जाते हैं ताज़े ताज़े। सात बजे का टाइम है, हल्की हल्की सी धूप और फूल एकदम बढ़िया तरह से खिल जाते हैं। और रोज़ इतने फूल उतर रहे हैं, अब एक टोकरी भर जाती है। तो कहते हैं ना कि कोई आपको कुछ देता है तो उसे वापस देना चाहिए, तो वैसा ही है। जैसे प्रकृति का हम अगर थोड़ा सा ध्यान रखते हैं तो प्रकृति भी हमारा ध्यान रखती है। जैसे कूड़ा कम फैलाइए, तो देखो इसी कूड़े से बनी हुई खाद मैं इन पौधों में डालती हूँ, तो उससे देखो कितने अच्छे हो रहे हैं ये। और मुझे अपनी छत पे ही इतने फूल मिल जाते हैं, एक टोकरी भर के रोज़ मंदिर इतना अच्छा सज जाता है, कहीं बाहर से फूल लेने की ज़रूरत नहीं है। आप तीन चार गमले लगा दीजिए और उनकी अच्छे से देखभाल करिए, तो आपके मंदिर के लिए रोज़ आपको इतने ढेर सारे फूल मिलेंगे जैसे मुझे मिलते हैं। और मन खुश हो जाता है जब अपना किया हुआ काम इस तरह फल देता है। तो जी फूल इकट्ठे हो गए हैं, पूजा के लिए रख देते हैं। और अभी डाल देते हैं बाजरा। कबूतर वेट करते रहते हैं सुबह सुबह कि बाजरा आएगा, तो उनके लिए बाजरा भी डाल देते हैं। और इसी समय मैं ऊपर से लेके जाती हूँ तुलसी तोड़ के भगवान जी के लिए। ये बड़ी सुंदर तुलसी माता हो रही हैं, इन्हीं में से ले जाती हूँ। और आज बस पूजा वूजा करने के बाद थोड़ा सा काम करेंगे घर में, क्योंकि दिवाली आने वाली है तो साफ़ सफाई चलेगी। और ये मेरी चूड़ियाँ ना काफ़ी दिन से रखी हैं, तो मैं सोच रही थी आज इन्हें सबको बैंगल बॉक्स में लगा दूँ, तो मैं वही देख रही थी, क्योंकि अब दिवाली की सफाई वफाई होगी, डब्बियाँ इधर उधर गिर जाती हैं, तो फिर चूड़ियाँ ना मोलने का डर रहता है। तो अब मैं चेक करूँगी कौन से बॉक्स में जगह है, तो उसमें इन्हें लगा दूँगी। और ऑलमोस्ट लग रहा है मुझे सारे ही बॉक्स भरे हुए हैं, लेकिन फिर भी मैं चेक कर रही हूँ कि किसी में जगह है। तो ये छः डब्बी हैं, इन्हें लगा दूँ मैं, कुछ पायल की है कुछ मेरी। और जब भी साड़ी लो उनके साथ चूड़ियाँ ली जाती हैं, तो ऐसे बहुत सारी चूड़ियाँ जुड़ जाती हैं। तो अभी मुझे तीन बॉक्स तो मैं देख चुकी हूँ, उनमें तो जगह है नहीं। ये लास्ट है, इसे देखते हैं, नहीं तो फिर जुगाड़ करते हैं कुछ, क्या करेंगे। ओहो, ये तो ये भी फुल है। तो अब क्या, या तो मैं नया ख़रीद के लाऊं बॉक्स, या इन्हें ऐसे ही रखे रहने दूं। तो देखते हैं क्या करेंगे। नया ख़रीद के लाने का तो अभी मेरा मूड है नहीं, क्योंकि आप कितना भी सस्ता ले लो, दो सौ से रुपये से कम तो कोई बॉक्स आता नहीं है।
तो अभी मुझे दिमाग में एक आइडिया आया है, मेरे पास ये चूड़ियाँ मैंने निकाल लिया और मेरे पास रखे हैं कुछ पेपर और एक ये डब्बा है, ये पायल को गिफ्ट मिला है, मिला था इसमें फेस वॉश था, फेस स्क्रब था, बॉडी स्क्रब था और एक छोटा सा टावल था इसमें। पायल को इसके ताऊ जी के बेटे ने गिफ्ट किया है, तो ये मुझे लगा कि ये मैं यूज कर सकती हूँ, तो इसके अंदर का ये निकाल दिया है मैंने और ये डब्बा मुझे मिल गया है। अभी मेरे पास कुछ ज़्यादा सामान नहीं है, ये मैंने एकदम चूड़ियाँ देखी और फिर मुझे ये डब्बा दिख गया, तो ये एकदम मेरे दिमाग में आया कि चलो इससे मैं ये बना लेती हूँ। तो इससे हमारा एक बैंगल बॉक्स बन के तैयार हो जाएगा। आप चाहे तो आप इसे कितना भी डेकोरेट कर सकते हैं, बाहर से कपड़े से कवर कर सकते हैं, टिश्यू पेपर से कर सकते हैं। और ये वो पन्नियाँ हैं मैंने संभाल कर रखी थी जो सूट में और साड़ियों में निकलती है ना, पतला पतला सा फोम सीट होता है, तो ये भी काफ़ी दिन से संभाल कर रखी हुई है मैंने कि कुछ बनाऊंगी इनका। और ये एक टुकड़ा मेरे को मिल गया है चार्ट पेपर का, वास बनाए थे तब का ये इसी में रखा था पन्नी वाले में, वरना तो मैं ऐसे ही सोची थी कि इसको ऐसे ही बना दूंगी, लेकिन ये एक टुकड़ा मेरे को मिल गया है तो मैं इसको कट करके इसी में लगा दूंगी। और ये चीज़ें हम सबके घर में होती हैं, बस कोई फेंक देता है, कोई संभाल के रख लेता है। कई बार फेंकने के बाद याद आता है कि हम उससे कुछ अच्छा बना सकते थे, और कई बार इमीडिएटली बन जाता है, कई बार कोई चीज़ बहुत दिन रखी रहती है तब भी नहीं बनता। ये इंस्टेंट बना है एकदम तुरंत मेरे दिमाग में आया कि मैं इससे बना लेती हूँ, तो देखो एक चीज़ कामयाब होगी। काफ़ी दिन से रखी हुई है फोम सीट भी काम में आ गई और मेरी चूड़ियाँ भी बिल्कुल सिक्योरली रखी जाएंगी। और अपने आप को बिजी रखिए, कहीं भी बिजी रखिए, क्योंकि खाली दिमाग तो शैतान का घर होता है। और मैंने पिछले दो महीने वीडियो नहीं बनाई, आ, हाँ दो महीने समथिंग मैंने वीडियो नहीं डाली। तो उस वीडियो के ना डालने से मुझे तो बार-बार एहसास हो रहा था कि मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, लेकिन आपके काम करने से ना करने से किसी को फ़र्क नहीं पड़ता है, केवल आपको फ़र्क पड़ता है। तो अपनी खुशी आप खुद ढूंढिए कि आपकी खुशी किस में है, क्योंकि अगर आप खुश रहेंगे तो दूसरों को भी खुश रख पाएंगे। अगर आप खुद खुश नहीं हैं तो दूसरों को आप खुश नहीं रख सकते, क्योंकि आपके अंदर अपनी ही एक झुंझलाहट सी रहती है कि मेरा ये काम नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, मैं ये नहीं कर पा रही, ये नहीं कर पा रही। तो उस सब से बचने के लिए आप अपने आप को बिजी रखिए। तो मैंने दो महीने नहीं डाला वीडियो, तो तब भी मैं घर के वही काम कर रही थी, DIY भी कर रही थी, लेकिन वीडियो नहीं बनाई। पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगा कि मुझे नहीं बनानी। अब फिर मेरा मन करने लगा तो मैं फिर बनाने लगी हूँ।
ये फोम सीट में इसके नाप की काट लूँगी जितना इसमें अंदर आ जाएगी। और इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, मैंने इसको कोई ज़्यादा नहीं सजाया है, बस इसमें मैं ऐसा बना दिया है कि इसमें मेरी चूड़ियाँ प्रॉपर रखी जाएंगी, बिखरेंगी नहीं इधर उधर। और छः डब्बी उठाने से बेहतर है कि मैं एक ये डब्बा संभाल के रख लूँगी, क्योंकि डब्बियों में बार बार मेरे को खोल खोल के देखनी पड़ती है कि कौन सी डब्बी में कौन सी चूड़ी है। अगर इसमें रखी रहेगी तो मुझको सामने दिख जाएंगी, बस इतना फ़ायदा है। और ये ऐसा आप जूतों का डब्बा आपके पास कोई जूतों के डब्बे में भी बन सकता है। अगर बहुत मिठाई के डब्बे भी थोड़े गहरे से आते हैं उनमें भी आप बना सकते हैं। तो ये मैंने राउंड राउंड फोल्ड करके इस पर टेप लगा ली है और इसको इसके अंदर लगा के देखेंगे कि ये ठीक है। अगर छोटा बड़ा आपको लग रहा है थोड़ा बहुत तो इसको आप कट कर सकते हैं। वैसे तो मैंने नाप के बनाया है, लेकिन फोल्ड करने के बाद कई बार ऐसा होता है कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो जाता है। तो ये थोड़ा सा किनारे से लेकर तो हल्का सा मैं इसको कट कर दूंगी और ये इस तरह बनाने हैं। और आप अपनी उतना रोल करिए इसको, आप चूड़ी ले लीजिए, एक चूड़ी इसमें पिरा के देख लीजिए कि ये आराम से चूड़ी में आ पा रहा है, तो इतना गोल आपको इसको बनाना है। तो मेरे पास ये बाकी और फोम सीट हैं, इनसे भी मैं बना लूँगी। तो सारों से बना के तैयार कर लेती हूँ। और बस ऐसा आप आसानी से इसको फोल्ड करिए, बहुत आसानी से हो जाएगा। और सही बताऊँ तो इसे बनाने में ना बड़ा अच्छा लग रहा था, इतना इजी हो रहा था ना ये काम, छोटे बच्चे भी कर सकते हैं। आप अपने बच्चों से कहेंगे ना आप इन्हें फोल्ड कर दो तो वो भी आपको इसको फोल्ड करके दे देंगे। और बस हल्का सा टेप लगाना है, टेप नहीं है तो आप धागे से भी बांध सकती हैं, जैसा आपको इजी लगे। और बस अब दिवाली आ रही है, दिवाली पे कुछ DIY, कुछ प्लांट, कुछ डेकोरेशन, कुछ साफ़ सफाई अब तो सबके घर में चल रही है, डेंटिंग पेंटिंग। तो लीजिए जी, ये मैंने सारे बना के तैयार कर लिए हैं। तो ये तो फोम से बने हैं। और एक इस तरह जैसे जो आता है ना खाना पैक करते हैं सिल्वर, सिल्वर रोल, उसका ये डब्बा ये निकलता है रोल, उसको भी आप रख सकती हैं चूड़ी डालने के लिए। मेरे पास ये भी एक रखा था, लेकिन मैंने इसको कट नहीं किया, ऐसे ही छोड़ दिया, क्योंकि अभी फ़िलहाल मैंने इसमें सारे फोम वाले ही बना दिए हैं। तो अब इसमें मैं आपको लगा के दिखाती हूँ अपनी चूड़ियाँ कि ये कैसा बन के तैयार हुआ है। और ये मेरी लगभग सारी इसमें वेलवेट की चूड़ियाँ हैं, तो आराम से रखी रहेंगी सारी आसानी से। और जब पहननी हो निकालो, वापस इसी में लगा दो। और ये मुश्किल से दस मिनट लगे मुझे इसे बनाने में, और मेरे दो सौ तीन सौ रुपये बच गए। नहीं तो मैं इतना बड़ा बैंगल बॉक्स लेके आती तो वो कम से कम है तीन सौ या ढाई सौ का तो मिनिमम मेरे को मिलता ही मिलता। तो मैंने बचा लिए हैं अपने ढाई सौ रुपये, आप भी बचा सकती हैं।
और मैं इतनी जल्दी जल्दी लगा रही थी इनको कि गिरा रही हूँ चूड़ियों को, ध्यान नहीं दे रही, ध्यान से नहीं करती काम। अब पता नहीं मुझे ऐसा लगता है कि मैं बहुत आलसी हो गई हूँ। अगर आपको भी ऐसा लग रहा है तो प्लीज़ मुझे बताना। मैं सारा दिन ये सोचती रहती हूँ कि मैं बहुत आलसी हो गई हूँ। पहले मैं ज़्यादा एक्टिव थी, अब मैं आलसी सी हो गई हूँ बहुत ज़्यादा। अगर आपको भी ऐसा लग रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं कि मैं ये आलसी हो गई हूँ या आपको भी ऐसा लगता है कि सच्ची में ही हो रही हूँ। और ये मेरी चूड़ियाँ हैं ग्रीन कलर की, जो मैंने वेडिंग एनिवर्सरी पे पहनी थी, ग्रीन और पिंक। इसके साथ कड़े थे दूसरे वाले, गोल्डन वाले। कुछ इसमें रखी हैं पिंक, कुछ ग्रीन ये हैं। तो सोच रही हूँ कि ग्रीन ग्रीन सारी एक साथ लगा दूँ। तो इस काम में टाइम तो लगता है, लेकिन अच्छे से हो जाता है सारा काम। तो आप भी ऐसे ही एक बॉक्स बनाइए और अपनी चूड़ियों को सिक्योर करके रखिए। अगर आपके पास ऐसा डब्बा नहीं है तो जूते के डब्बे के साथ बनाइए इसको। बाहर से अगर पेपर नहीं है तो कपड़ा लगा सकती हैं आप उसमें। तो लीजिए जी, ये बन के तैयार हो गया है। एक और रो चूड़ियों की। तो ऐसे ही अब हम सारी जो डब्बियाँ खाली हुई हैं इनको फेंक देंगे और हमारी चूड़ियाँ सारी अच्छे से रखी जाएंगी। ये है पायल की, जो पायल ने वेडिंग एनिवर्सरी पर ड्रेस पहनी थी ना, ये उसके साथ की चूड़ी हैं। और मैंने चार रो लगा दिए हैं इसमें, और वो इधर उधर ना हो तो इसके लिए मैं ये एक गोल सा छोटा छोटा सा बना के इसके पास लगा दूंगी ताकि चूड़ियाँ इधर उधर ना हिलें और मोलने का डर ना रहे। दीजिए जी, हमारा बैंगल बॉक्स बनके तैयार है। कैसा लगा आपको वीडियो? अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताना कि कैसा लगा। और मैं दोबारा से वीडियो बनाने लगी हूँ, कौन-कौन लोग खुश हैं ये भी कमेंट करके बताना। देखती हूँ मैं किस किस को खुशी हुई है, क्योंकि किसी ने भी ये तो कमेंट करानी कि आप वीडियो क्यों नहीं बना रही है। ना ही मेरी फैमिली में किसी ने कहा कि वीडियो क्यों बना रही है। तो इससे मुझे पता लगता है कि मेरे चाहने वाले कितने हैं। चलो कोई बात नहीं, मैं सबसे प्यार करती हूँ, कोई मुझसे करे या ना करे, ठीक है। एक बॉक्स और है मेरे पास, ये एक और मिल गया है मेरे को, दोबारा जब बनाऊंगी इसमें बना सकती हूँ मैं। तो ले जी, सेट हो गई है मेरी चूड़ियाँ सारी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को राधे राधे, राधा वल्लभ, जय श्री हरिवंश, राधा राधा।